आज का हमारा टॉपिक है LC oscillations. LC oscillations में हम एक अरेंजमेंट लेते हैं जिसमें आपने एक इंडक्टर को एक कैपेसिटर से कनेक्ट किया हुआ है और फिर फर्दर कैपेसिटर को एक बैटरी से कनेक्ट किया हुआ है। दोनों के पास आपने दो की लगाई हुई हैं, एक की के वन आपकी बैटरी के लिए और के टू आपकी सी और एल के लिए। पहले हमने इसको ऑफ रखना है के टू को, मतलब इसमें आपने करंट को पास नहीं होने देना है, आपने सिर्फ के वन को जोड़ना है। के वन को जब जोड़ोगे तो यहाँ से वेरिएबल करंट क्या करेगा, कैपेसिटर को चार्ज कर देगा। थोड़ी देर के लिए करंट वेरी करेगा, मतलब जैसे मैंने आपको बताया था ट्रांजिएंट करंट होता है, राइज करता है, तो ये क्या करेगा, कैपेसिटर को चार्ज कर देगा। जब कैपेसिटर पूरी तरह से चार्ज हो जाए तो आप इस के वन की को ऑफ कर दो। अब आपका कैपेसिटर सी पूरी तरह से चार्ज हो गया। और एक बात आपने याद रखनी है, जो कैपेसिटर है उसके अंदर जो पोटेंशियल डेवलप होता है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी। मतलब हम कहेंगे कि इसके अंदर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर हो गई जब ये पूरी तरह से चार्ज हो गया, ठीक है। अब आप क्या करो, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी उसकी इक्वेशन ये रहेगी आपकी Q square by two C. अब आपने के वन ऑफ कर दिया, कैपेसिटर पूरा चार्ज है, के टू को कनेक्ट कर दो। के टू को कनेक्ट करोगे तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी या जो पोटेंशियल इसके अंदर है वो क्या करेगा, वो अब डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि उसको पाथ मिल गया। पाथ मिलेगा तो ये डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा, इसको हम डिस्चार्ज बोलते हैं, इसमें लिखा हुआ डिस्चार्जिंग करंट। तो डिस्चार्ज होना शुरू होगा और एल के अक्रॉस एक क्या होगा, आपकी इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगा। तो हम कहेंगे कि अब जब आपका कैपेसिटर पूरी तरह से डिस्चार्ज हो गया तो एक इंड्यूस्ड ईएमएफ आपका एल के अक्रॉस प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ आपका क्या करेगा, एक एनर्जी प्रोड्यूस करेगा जिसको हम बोलते हैं magnetic, in the form of magnetic field. इसको नाम देते हैं यूबी। जैसे हमने अभी इससे पहले आर्टिकल किया था एनर्जी स्टोर्ड अक्रॉस इंडक्टर, और आपने इसका रिजल्ट देखा था हाफ एल आई स्क्वायर। तो इसके अब जो आपने पूरा यहाँ कैपेसिटर जो डिस्चार्ज हो चुका है उसकी सारी एनर्जी किसमें चलेगी, एल के अंदर, in the form of magnetic field, ठीक है। तो इसमें हम दो बातें सीखेंगे, कैपेसिटर के अक्रॉस जो एनर्जी रहती है वो रहती है in the form of electric field, और जो इंडक्टर के अक्रॉस अब एनर्जी प्रोड्यूस हुई उसको बोलेंगे हम in the form of magnetic field, ठीक है। तो कैपेसिटर आपका स्टोर करता है एनर्जी को in the form of electric field और इंडक्टर करता है in the form of magnetic field. फिर ये कहता है कि अब इंडक्टर पूरी तरह से चार्ज हो चुका है। अब इंडक्टर जो पूरी तरह से चार्ज हो चुका है वो अब आपका डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब वो डिस्चार्ज होना शुरू होएगा तो वो क्या करेगा, क्योंकि इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन कैसी होती है, वो होती है अपोजिट। मतलब जब आपने इसको चार्ज किया तो इसके अंदर जो करंट इंड्यूस होगा आपका ईएमएफ इंड्यूस होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में इंड्यूस होगा। तो अपोजिट डायरेक्शन में इंड्यूस होगा तो वो अब जो आपका डिस्चार्ज शुरू होगा एल का, तो वो इस तरफ से करंट भेजना शुरू करेगा। जब इस तरफ से करंट भेजना शुरू करेगा तो कैपेसिटर चार्ज हो जाएगा दोबारा से, लेकिन किस डायरेक्शन में होगा, अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो अब आपका कैपेसिटर पूरी तरह से चार्ज हो गया और ये पूरी तरह से डिस्चार्ज हो गया। फिर आपका जब ये पूरी तरह से चार्ज होगा फिर ये डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से कभी कैपेसिटर चार्ज हो जाएगा, कभी इंडक्टर चार्ज हो जाएगा और इस तरह से आपकी ऑसिलेशंस चलती रहेंगी। इसको बोलते हैं हम ऑसिलेशंस, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में होता रहेगा। इंड्यूस्ड ईएमएफ अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो हर बार जो कैपेसिटर चार्ज होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, ठीक है। इसको मैं डायग्राम से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ देखेंगे डायग्राम, शुरू में आपने बैटरी से कैपेसिटर चार्ज कर दिया, ये देखो यहाँ पे यू ई दिखाया फुली चार्ज्ड, और ये यू बी क्या है आपका जीरो, कुछ नहीं है इस पे। फिर हाफ स्टेज में क्या होगा आपका, ये क्या हो जाएगा, जैसे यहाँ पे फोर लाइंस है देखो ध्यान से, तो यहाँ पे कितनी रहेगी टू, that means वो हाफ हो गया, हाफ कैपेसिटर डिस्चार्ज हो चुका है, तो यहाँ पे हाफ इंडक्टर में इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा, दो लाइंस ही आई, ठीक है। फिर थर्ड स्टेज में हम कहते हैं कि ये कैपेसिटर फुली डिस्चार्ज हो चुका है, यू ई खत्म हो गया। अब आपका जो है यहाँ पे फोर लाइन से इसको दिखाया गया है कि अब आपका इंडक्टर पूरी तरह से चार्ज हो चुका है, जिसको हम इंड्यूस्ड ईएमएफ कहते हैं, और इसकी डायरेक्शन कैसे होगी, अपोजिट टू the जो आपने करंट इसको दिया है। अब ये पूरी तरह से चार्ज हो गया तो ये डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ देखो ये हाफ स्टेज में पहुंच गया और आपका कैपेसिटर चार्ज होना शुरू हो गया। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि पहले केस में पॉजिटिव कहाँ था, ऊपर, अब पॉजिटिव कहाँ है, नीचे। इसका मतलब ये हुआ कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो अपोजिट नेचर का होगा, और अपोजिट नेचर होने की वजह से अब वो कैपेसिटर को अपोजिट डायरेक्शन में चार्ज करेगा। फिर ये पूरी तरह से डिस्चार्ज हो जाएगा और आपका कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएगा, लेकिन इन द अपोजिट डायरेक्शन. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है इसमें देखने वाली कि यहाँ पे आपका पॉजिटिव ऊपर था और यहाँ पे अब आपका पॉजिटिव नीचे आएगा। ये हुआ ड्यू टू इंड्यूस्ड ईएमएफ, जो लेंज लॉ कहती है कि आपका जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा वो अपोजिट नेचर का होगा। फिर से यूई पूरी चार्ज हो गया, अब ये नीचे की तरफ से डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा और आपका इंडक्टर की डायरेक्शन उल्टी हो जाएगी। पहले देखो ऊपर से नीचे की तरफ थी एरोज, अब ये नीचे से ऊपर की तरफ को आ जाएंगे, ठीक है। ये राइट हैंड रूल से हम निकालते हैं डायरेक्शन ऑफ जो आपकी मैग्नेटिक लाइंस की है, ठीक है। तो इसकी वजह से अब ये डिस्चार्ज होना शुरू होएगा हाफ स्टेज, और फिर दोबारा से फुली चार्ज हो जाएगा आपका इंडक्टर और कैपेसिटर फुली डिस्चार्ज। फिर वही प्रोसेस दोबारा रिपीट होगा। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहेगा। कभी कैपेसिटर ऊपर पॉजिटिव ऊपर आएगा, मतलब पॉजिटिवली यहाँ चार्ज होगा, कभी कैपेसिटर नेगेटिवली चार्ज होगा। ऑल्टरनेट फेज में आपका पॉजिटिव नेगेटिव कैपेसिटर के अंदर आते रहेंगे। जब ऑल्टरनेट फेज में आते रहेंगे तो आपका जो डायग्राम बनेगा वो ऐसा बनना चाहिए।
कि पहले इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ऊपर की तरफ़ को, फिर नीचे की तरफ़ को, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर इस तरह से ऑल्टरनेट आपको क्या मिलेंगी? फ़ील्ड मिलती रहेंगी। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की डायरेक्शन अपोजिट होती रहेगी हर चार्ज डिस्चार्ज के बाद। तो एक तरह से आपको क्या मिलेंगी? वेव्स मिलेंगी और इस वेव को हम नाम देते हैं LC oscillations ठीक है? कि आपका कभी कैपेसिटर पॉजिटिवली चार्ज होगा, कभी नेगेटिवली और आपके इलेक्ट्रिक फ़ील्ड सॉरी इंडक्टर और कैपेसिटर में आपकी क्या होंगी? मैग्नेटिक फ़ील्ड इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की फॉर्म में एनर्जी ट्रांसफ़र होती रहेगी। और इस तरह से हमारे पास LC oscillations क्रिएट हो जाएँगी। पहले केस में कहता है कि अगर एनर्जी लॉस नहीं है तो जितनी आपकी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है, उतनी आपको मैग्नेटिक फ़ील्ड मिलेगी। और फिर मैग्नेटिक फ़ील्ड से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी उतनी मिलेगी। लेकिन जनरली ये कहते हैं कि एक्चुअल लाइफ में हमें ऐसा नहीं मिलता है। हमारा कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस होता ही होता है। तो इस तरह से आपकी जो ऑसिलेशन है वो धीरे धीरे कम होती जाएँगी। डैम्प्ड ऑसिलेशन हम इसको कहते हैं। ठीक है? जो नेचुरल एक्चुअल लाइफ में हमें देखने को मिलती हैं। और अगर रियल कंडीशंस ले लें, आइडियल कंडीशन ले लें, सॉरी, तो आइडियल कंडीशन में आपकी एनर्जी लॉस नहीं है तो हमारे पास हमेशा ही अनडैम्प्ड ऑसिलेशन मिलती रहेगी। ठीक है? तो ये थी आपकी LC oscillations. और इसका जो फ्रीक्वेंसी है, कितनी फ्रीक्वेंसी की वेव्स जनरेट हो रही हैं, तो ये आप इस रिलेशन से निकाल सकते हो। एलसी की वैल्यू फिक्स कर लो, उतनी फ्रीक्वेंसी की आपको ऑसिलेशंस मिल जाएँगी। तो ये आपने रिलेशन भी इसमें याद रखना है।